Micro Niche blog बना लिया, थोड़ा बहुत इन्वेस्टमेंट भी कर लिया, लेकिन अब सबसे बड़ा सवाल है भाई हमारा ब्लॉग गूगल पे रैंक कब होगा, कब उस पर ट्रैफिक आएगा, कब हम कमाई करेंगे। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको प्रूफ भी दिखाऊंगा कि मेरा ब्लॉग कितने जल्दी गूगल पे रैंक कर रहा है, और उसके साथ मैं आपको ये भी बताऊंगा कि भाई मैंने क्या सीक्रेट स्ट्रेटेजी इंप्लीमेंट किया, और जो यहाँ पे मैंने तीनों secret and important strategy implement किया है वो भी आपको बताऊंगा, और आप लोग भी उसको समझो और इम्प्लीमेंट करना, देन आपका ब्लॉग भी 100% रैंक करेगा, ये मेरा वादा है। आप लोग इस वीडियो में अच्छे से समझो ताकि आप वो चीज़ कर पाओ। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। अभी दोस्तों हम लोग स्क्रीन पे हैं। सबसे पहले आप लोग देखो, मैंने रिसेंटली एक वीडियो डाला था माइक्रोनिच फ्री कोर्स। अगर आप ये कोर्स को नहीं देखे हो तो मैं आपको बता दूं, इस पे मैंने कीवर्ड रिसर्च लेके, वेबसाइट सेटअप से लेके एवरीथिंग मैंने कवर किया है ताकि आप एक प्रोफेशनल micro Niche blog बना पाओ। अगर आपने नहीं देखा सबसे पहले इसको देखो। और ये सिर्फ 3 दिन पहले पब्लिश हुआ है, यानी कि यहाँ पे एक वेबसाइट भी मैंने सेटअप करके दिखाया था जो कि जस्ट 3 डेज और पहले ही दिन से वो वेबसाइट गूगल पे रैंक होने लगा है। जैसे कि अभी मैं आपको उसका प्रूफ सबसे पहले दिखाऊंगा। तो यहाँ पे चलते हैं भाई, ये देखो वो वेबसाइट का सर्च कंसोल डेटा है। तो यहाँ पे देखो मैंने यहाँ पे मोस्ट रिसेंट डेट सेलेक्ट किया है, इसका मतलब है 22 जून का, ठीक है। अभी मैं शूट कर रहा हूँ 23 तारीख में, लेकिन 22 जून में इसका डेटा आप सामने है भाई। 22 जून में इस वेबसाइट में टोटल 500 ऑर्गेनिक इंप्रेशन आया है और टोटल यहाँ पे 59 क्लिक्स हुआ है, और एवरेज सीटीआर यहाँ पे 11% का है और एवरेज पोजीशन यहाँ पे 20 है। अब थोड़ा स्क्रॉल करते हैं नीचे और यहाँ पे देखो कीवर्ड्स। देखो दोस्तों कीवर्ड्स दिखाने में लोग थोड़ा झिझकते हैं, लेकिन ये वेबसाइट का कीवर्ड मैं आपको आसानी से दिखा रहा हूँ ताकि आप लोग देख के उसको समझ पाओ, ठीक है। अभी यहाँ पे देखो भाई noise app, noise app download, noise app यहाँ पे 24 नंबर पे रैंक कर रहा है और नॉइज ऐप डाउनलोड यहाँ पे 15 नंबर पोजीशन पे रैंक कर रहा है। और अगर आप लोग डेस्कटॉप पे जाके सर्च करोगे, मतलब पीसी पे सर्च करोगे, डेस्कटॉप पे सर्च करोगे तो ये शायद नहीं दिखेगा, लेकिन अभी आप स्क्रीन पे देखो, मैंने भी मतलब डेस्कटॉप में लैपटॉप में देखा नहीं मिला, देन मैंने मोबाइल पे जाके सर्च किया तो मोबाइल पे मुझे मिला पर्टिकुलर यही पोजीशंस पे। तो अभी मैंने वो भी लगा दिया है, आप लोग देख सकते हो। और आप लोग चाहो तो अपने मोबाइल पे सर्च करके देखो, आपको मिलेगा इसी पोजीशन के अंदर, ठीक है, ये कीवर्ड पे, ये सारे कीवर्ड्स पे। तो यहाँ पे अगर स्क्रॉल डाउन करें देखो टोटल, देखो यहाँ पे टोटल 28 कीवर्ड पे इंप्रेशन लाया है, तो टोटल 28 कीवर्ड पे, और वो भी 22 तारीख के दिन। और अगर हम इसको क्या करें, लास्ट 7 डेज पे जाए, मतलब 21 तारीख से लेके देखो, मतलब यहाँ पे लास्ट 7 डेज मतलब 21 से लेके, तो इसका मतलब 21 जून तक, और 21 जून तक यहाँ पे कितने क्लिक्स आया है भाई, यहाँ पे आया है 70 क्लिक्स और टोटल 506 इंप्रेशंस। और देखो 21 तक 7 डेज का इंप्रेशन था 506, और 22 में ही कितना इंप्रेशन आया है भाई 500, समझ पा रहे हो ना। तो यहाँ पे देखो इसका एवरेज सीटीआर है भाई 13.8 और एवरेज पोजीशन वही 21.6।
उसके बाद स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे देखो ये सारे कीवर्ड्स है और ये जो कीवर्ड पे सर्च हुआ है ना दोस्तों, ये है मतलब जैसे कि यूट्यूब में मैंने वीडियो बनाया था उसका डोमेन सर्च हुआ है, तो इसको हम इग्नोर करेंगे। तो ये 50 को छोड़ दो, मतलब उसके बाद आप देखो यहाँ पे noise APK download, noise app download, ये सारे कीवर्ड्स पे ये अभी रैंक कर रहा है, कहाँ कहाँ पे देख सकते, देख पा रहे हो ना अच्छे से, ठीक है। तो अभी आप लोग देखो यहाँ पे मैंने आपको कीवर्ड्स दिखा दिया कहाँ कहाँ पे रैंक कर रहा है, ये सर्च कंसोल का डेटा मैंने आपको दिखाया। और अगर आप लोग लैपटॉप पे देखोगे शायद ये ना दिखे, क्योंकि जो सर्च कंसोल का डेटा है वो maximum based on mobile search, ठीक है। तो मोबाइल सर्च का डेटा हमें सर्च कंसोल में ज़्यादातर दिखता है, डेस्कटॉप का एक्यूरेट नहीं होता है। उसके बाद हम क्या करेंगे, उसके बाद हम चलेंगे Semrush पे। भाई देखो यहाँ पे मैं थोड़ा डोमेन ओवरव्यू पे चले जाता हूँ सबसे पहले, ठीक है। अब देखो मैंने यहाँ पे डोमेन ओवरव्यू पे आया अभी, तो यहाँ पे सबसे पहले लोड हो रहा है डेटा। आप देखो यह हमारा वेबसाइट है जो कि ये रहा, देख सकते हो। तो इसके अंदर आप देखो यहाँ पे टोटल बताएगा 39 ऑर्गेनिक ट्रैफिक, और कहाँ कहाँ पे रैंक कर रहा है, दो तीन कंट्री पे रैंक कर रहा है, देख सकते हो, ठीक है। टोटल वर्ल्ड वाइड 7 कीवर्ड पे भी रैंक कर रहे हैं और इंडिया पे 4 कीवर्ड पे रैंक कर रहा है। लेकिन हमने सर्च कंसोल पे देखा भाई कितने सारे कीवर्ड्स पे रैंक कर रहा है, छोड़ो वो बात। अभी आप लोग देखो हमारे जो कौन सा कीवर्ड पे रैंक कर रहा है वो देखते हैं। सबसे पहले नॉइज ऐप, देखो नॉइज ऐप पे यहाँ पे 24 नंबर पोजीशन पे रैंक कर रहा है। तो अभी हम लोग थोड़ा मैच कराते हैं डेटा। तो यहाँ पे देखो भाई लास्ट मतलब मोस्ट रिसेंट डेट पे जाते हैं और देखो यहाँ पे स्क्रॉल करोगे तो आपको दिखेगा 24 नंबर है नॉइज ऐप पे भी। तो देखो भाई यहाँ पे भी 24 नंबर है, मतलब इसका मतलब है जो Semrush है और सर्च कंसोल का डेटा थोड़ा मिलता है, थोड़ा नहीं बहुत ज़्यादा मिलता है, इसीलिए मैं मैक्सिमम Semrush को ही इस्तेमाल करता हूँ। अगर आप लोग चाहो तो Semrush को फ्री में और उसका प्रीमियम लाइफ टाइम के लिए भी यूज़ कर सकते हो। इसके रिगार्डिंग मैं वीडियो लाऊंगा, अगर आप लोग इंटरेस्टेड हो तो कमेंट करना। दोस्तों अभी मैं अपने सर्च कंसोल पे हूँ। मैंने वीडियो जब शूट किया था तब बहुत टाइम पहले शूट किया था, लेकिन अब थोड़ा मैं लेटेस्ट डेटा ऐड कर रहा हूँ ताकि आपको बेहतर समझ में आए। अभी देखो मोस्ट रिसेंट डेट सिलेक्ट हुआ है जो कि है यहाँ पे 23 जून, ठीक है। अभी मैं इसको अप्लाई पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे आप देख सकते हो अगेन वही डेटा है भाई, कितना इंप्रेशन है, आसपास टू के का इंप्रेशन है और यहाँ पे एवरेज देख सकते हो C T R and average position, और यहाँ पे क्लिक्स देख सकते हो टोटल। अगर हम लोग 22 तारीख का डेटा देखेंगे तो यहाँ पे स्क्रॉल करता हूँ मैं और आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे देखो भाई 22 एंड then यहाँ पे भी 22 जून, ठीक है। अब अप्लाई पे क्लिक करता हूँ, टोटल आया था 1000 के करीब इंप्रेशन और टोटल क्लिक था 181 और यहाँ पे देख सकते हो average C T R and average position. और मोस्ट रिसेंट डेट पे देखो एवरेज पोजीशन यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा है, लेकिन मोस्ट रिसेंट डेट पे आप देखो इसका जो इंप्रेशंस बहुत ज़्यादा है और क्लिक्स भी बहुत ज़्यादा है और एवरेज पोजीशन आप देख सकते हो 12 का है जो कि बहुत इंप्रूव हुआ है और सी टी आर भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं। और स्क्रॉल डाउन करोगे तो देखो कहाँ कहाँ पे कौन कौन रैंक कर रहा है, पोजीशंस आप लोग खुद देख लो, मैं आपके सामने ही रख रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देखो मैंने आपको प्रूफ दिखा दिया, मेरे जो ब्लॉग सिर्फ एक दो दिन पहले ही शुरू हुआ है वो गूगल पे रैंक भी कर रहा है और थोड़ा बहुत ट्रैफिक भी आना लग गया है, ठीक है। अभी आप डैशबोर्ड में देखोगे तो ये रहा इसका हाल।
तो आपको दिखेगा थोड़ा यहाँ पे ज़्यादा ट्रैफिक, क्योंकि इसके रिगार्डिंग मैंने वीडियो बनाया था, तो यहाँ पे वो लोग ज़्यादातर विजिट कर रहे हैं। और आप डिज़ाइन देखोगे इस तरह से डिज़ाइन हमने बनाया था और प्रैक्टिकली मैं ये भी बताया था कि भाई इस तरह का डिज़ाइन आप लोग कैसे बना सकते हो। अगर आपने ये वीडियो नहीं देखा है तो सबसे पहले भाई ये वीडियो देख लो, और अगर आपका वीडियो का नोटिफिकेशन नहीं जा रहा है तो आप सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लो और देन बेल आइकन को भी प्रेस कर लो, ठीक है। तो अभी हम लोग सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर्स पे चलते हैं कि भाई ये जो रिजल्ट आपको दिख रहा है ये आप लोग अपने ब्लॉग पे कैसे ला सकते हो। यानी कि मैंने आपको दिखा दिया भाई, मैंने ब्लॉग बना लिया, रैंक भी हो रहा है, ट्रैफिक भी थोड़ा बहुत आ रहा है, लेकिन आप लोग कैसे करोगे? और सबसे बड़े सवाल कि भाई मैंने इतने जल्दी मेरे वेबसाइट पे ट्रैफिक आ गया तो आपके वेबसाइट पे भी कब आएगा, ठीक है। तो सबसे पहले स्ट्रेटेजी पे बात करते हैं और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा एक एवरेज टाइम जिसके अंदर आपका ब्लॉग रैंक कर सकता है। तो चलिए सबसे पहले मैंने जो रैंक मुझे मिला है ये कीवर्ड्स में कि इतने जल्दी मिला है तो कैसे मिला, सबसे पहले आप वो समझो। देखो दोस्तों, जब भी आप काम करोगे, कीवर्ड रिसर्च करोगे, हालांकि मैंने इस पर डिटेल में एक्सप्लेन किया है कैसे कीवर्ड पे आपको काम करना चाहिए, micro niche के लिए कैसे कीवर्ड रिसर्च करना चाहिए। अगर आपने ये वीडियो नहीं देखा है तो सबसे पहले भाई देख लो, ठीक है। अभी मैं आपको बता रहा हूँ, सबसे पहले देखो भाई नॉइज ऐप, जैसे कि हम लोग ये कीवर्ड पे भी टारगेट कर रहे हैं, तो नॉइज ऐप पे देखो यहाँ पे टोटल कितना वॉल्यूम है भाई, 18,000 का वॉल्यूम इंडिया पे है। और देखो इंपॉर्टेंट फैक्टर यहाँ पे, इंपॉर्टेंट फैक्टर कहा जाए तो यहाँ पे बैकलिंक है। बैकलिंक देखो जब मैंने इस पे काम करना शुरू किया तो देखो भाई यहाँ पे जो ओवरऑल कीवर्ड डिफिकल्टी है वो इतना ज़्यादा नहीं है। तो आप देखो यहाँ पे मेन चीज़, सबसे पहले कौन रैंक कर रहा है, गूगल प्ले स्टोर, और दूसरे में भी गूगल प्ले स्टोर, और इनका जो डोमेन रेफरिंग डोमेन यानी कि बैकलिंक्स कितना है, 11 और 19। उसके बाद एक थर्ड पार्टी वेबसाइट है जिस जो कि रैंक कर रहे हैं ओनली टू रिफरिंग डोमेन के साथ, देख पा रहे हो। उसके बाद एप्पल डॉट कॉम, ये जो ऐप है ये गूगल प्ले स्टोर पे भी अवेलेबल है और एप्पल पे भी अवेलेबल है, मतलब आप ऐप स्टोर में भी अवेलेबल है। तो यहाँ पे भी इसीलिए देखो फिफ्टी रिफरिंग डोमेन है। तो ये जो तीन वेबसाइट को हम छोड़ देंगे, गूगल प्ले स्टोर और एप्पल स्टोर, उसके बाद देखेंगे जितने सारे वेबसाइट्स हैं, इस पे दो रिफरिंग डोमेन और इस पे भी दो रिफरिंग डोमेन और इस पे भी जीरो, इस पे भी जीरो। भाई देख लो Instagram का प्रोफाइल रैंक कर रहा है, तो ये भी देखो टू रिफरिंग डोमेन, इस पे तो जीरो है और इस पे एक है। और देखो भाई टॉप टेन में जो भी यहाँ पे रैंक कर रहे हैं उनका स्ट्रॉन्ग प्रोफाइल नहीं है। और सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर यहाँ पे ये है कि भाई कोई micro niche नहीं है, तो इसका मतलब है हमारा स्कोप यहाँ पे बनता है। तो सबसे पावरफुल पॉइंट यहाँ पे आपको यही रिसर्च करना है, जो भी कीवर्ड पे आप काम कर रहे हो उसका ट्रेंड बार चलना चाहिए प्रॉपर तरीके से। अगर पूरा जीरो हो जाएगा, यहाँ पे अगर ट्रेंड खत्म ही हो गया तो इसका मतलब उस पर सर्च नहीं आ रहा है, तो आप वैसा कीवर्ड पे काम मत करो, ठीक है। तो ये पहला पॉइंट है कि भाई ट्रेंड चलना हो चाहिए और उसके बाद बैकलिंक प्रोफाइल देखो।
अगर क्विक रैंक करना चाहते हो, ऐसे कीवर्ड पे फोकस करो जहां पे जो टॉप टेन है वो ज़्यादातर बैकलिंक कंज्यूम ना किए हैं, ज़्यादा बैकलिंक ना बनाया हो, नहीं तो आपको भी रैंक करने के लिए उनसे ज़्यादा बैकलिंक बनाना पड़ेगा। तो इसका मतलब देखो भाई, इस पे कितना है, जीरो बैकलिंक्स, तो हमें इसको रिप्लेस करने के लिए दो चार बैकलिंक ही चाहिए। अगर ना भी करे कंटेंट बेसिस पे हम लोग इनको रिप्लेस कर सकते हैं, लेकिन अगर यहाँ पे सब ने सौ सौ बैकलिंक बनाया होगा तो हमें उनसे डेढ़ सौ बैकलिंक बनाना पड़ेगा ना, ज़्यादा पचास। इसीलिए आप थोड़ा इस तरह के कीवर्ड पे टारगेट करो। ये था पहला पॉइंट जो कि आपको प्रॉपरली फोकस करना पड़ेगा। और उसके बाद दोस्तों इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट थर्ड वाला है, लेकिन सेकंड पॉइंट भी इंपॉर्टेंट है। लेकिन जो दोनों प्रोसेस में आपको बता रहा हूँ, मतलब पहला पॉइंट और दूसरा पॉइंट ये इंपॉर्टेंट है, लेकिन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट थर्ड पॉइंट है। तो देखो यहाँ पे हमने पहला पॉइंट बैकलिंक को खत्म किया। अब नेक्स्ट पॉइंट हम थोड़ा वेबसाइट पे ही चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट दोस्तों हमारा design, content and SEO schema, ठीक है, ये तीन फैक्टर एसईओ स्कीमा। तो आप देखो डिजाइन आपको यूनिक बनाना पड़ेगा। सबसे पहले आप क्या करो, ये कीवर्ड को डालो। आप देखो सबने कैसा डिजाइन बनाया है और डिजाइन को देखो और खुद से एनालिसिस करो कि किसने क्या मिस आउट किया है। और उसके बाद आप लोग क्या करो, अपने लिए एक यूनिक डिजाइन बनाओ। जैसे कि मैंने जब ये दिखा था, मतलब मैंने जब कीवर्ड रिसर्च किया था तो मैंने देखा ये जो ऐसा डिजाइन किसी ने नहीं बनाया, सो मैंने इस तरह से डिजाइन बनाया जो कि अच्छा लग रहा है और अच्छा रिजल्ट भी दे रहा है। उसके बाद भाई कंटेंट, कंटेंट में भी आपको ये देखना है कि बाकी सारे वेबसाइट ने कैसे कंटेंट बनाया है, उनसे थोड़ा डिफरेंट आपका कंटेंट होना चाहिए, थोड़ा यूनिक रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए, तभी आपको वैल्यू मिलेगा। और आप यहाँ पे और एक चीज़ ध्यान दो, जैसे कि मैंने कहा हम डिज़ाइन यूनिक करेंगे, उसके बाद हम क्या यूनिक करेंगे, कंटेंट अच्छे से लिखेंगे और कंटेंट एसईओ करेंगे। देखो दोस्तों और एक गलती सारे लोग क्या करते हैं, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो मेरा जो टाइटल है वो बहुत बड़ा है। हम लोग जो सिंगल पेज का एसईओ करते हैं, सिंगल पेज का टाइटल तो हम बना लेते हैं, लेकिन जो हमारा पेज का टाइटल है वो हम नहीं डालते हैं अपने साइट टाइटल पे। जैसे कि यहाँ पे जनरल सेटिंग पे आ जाओगे तो देखोगे तो मैंने जो अपने साइट टाइटल यहाँ पे वही कीवर्ड डाला, क्योंकि हम जब अपने जो मेन पेज को क्या करेंगे भाई, सिलेक्ट करेंगे आज होम पेज, जो पेज हमने कस्टम पेज बनाया है उसको हम होम पेज करेंगे, तो इसका जो यूआरएल है, सर्च जो एसईओ यूआरएल, वो क्या होगा, सिर्फ उसका जो साइट का नाम दिखेगा। इसीलिए आपको पोस्ट का जो आ, नेम है, यानी कि पोस्ट का जो टाइटल है उसको कॉपी करके यहाँ पे डालना है। और मेक श्योर वो ज़्यादा लंबा नहीं होना चाहिए, ओनली 50 टू 60 कैरेक्टर के अंदर होना चाहिए, तब बेस्ट रहेगा, ठीक है। उसके बाद आप देखोगे टैग लाइन को और आप ऑप्टिमाइज करके 150 कैरेक्टर के अंदर डाल दो, बहुत अच्छा रहेगा, ठीक है। तो आप लोग इस तरह से बना सकते हो, एसईओ कर सकते हो। और एक खास इंपॉर्टेंट फीचर जो कि आप देख पा रहे हो भाई, ये जो चीज है ना टॉप पे, ठीक है, ये स्कीमा फीचर है। ये कैसे इस्तेमाल करते हैं आप लोग ये कोर्स देखोगे आपको समझ में आ जाएगा, लेकिन मैं आपको एक सर्च कंसोल पे एक डेटा दिखाता हूँ भाई। यहाँ पे देखो रिव्यू स्निपेट से भी क्लिक आना शुरू हो चुका है, ठीक है, रिव्यू स्निपेट, और ये हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक है। और ये कैसे आएगा, और पोजीशन देखो, एवरेज पोजीशन देखो भाई सिक्स पॉइंट थ्री, और ये review snippet rank math pro का ये जो फीचर ऐड किया गया है तब भी आ रहा है। और आपको रैंक मैथ प्रो कैसे मिलेगा, कहाँ से मिलेगा भाई, मैंने ये वीडियो में भी डिस्क प्रॉपरली एक्सप्लेन किया है रैंक मैथ प्रो कैसे हम ले सकते हैं, जो कि मैं आपको बता दूं एस एच डिजिटल्स में, ठीक है, मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ, ठीक है। ये आप लोगों के लिए ही एक बनाया गया है, मतलब एक प्लेटफॉर्म जहाँ पे आप लोगों को सर्विस मिल सके। देखो यहाँ से आपको मिल जाएगा रैंक मैथ प्रो, वो भी अफोर्डेबल प्राइस में। और आप कंटेक्ट करके यहाँ पे कैसे क्या पेमेंट करना है पूछ लीजिए, टीम आपको यहाँ पे सब कुछ बता ही देगा, ठीक है। तो आप कर सकते हो, अगर आप नहीं करोगे तो आपका जो रिव्यू से जो आता है ट्रैफिक वो आपको आप मिस आउट कर दोगे। अगर हम लास्ट सेवन डे यहाँ पे मैं क्लिक कर दूँ ना तो देखना यहाँ पे और भी इंप्रेशन आया होगा, ठीक है, रिव्यू स्निपेट से। देखो भाई रिव्यू स्निपेट से यहाँ पे इंप्रेशन आया है और रिव्यू स्निपेट से देखो फाइव पॉइंट फाइव का पोजीशन है और मुझे फाइनली इस पर अभी क्लिक्स आ रहा है, देख पा रहे हो रिव्यू स्निपेट्स, ठीक है। देखो सिक्स पॉइंट थ्री और यहाँ पे क्लिक आना शुरू हो गया है। तो यहाँ पे एसईओ के लिए आपको रिव्यू डेटा भी मतलब स्कीमा भी ऐड करना पड़ेगा, जो कि ऐसे इंटरफेस सिर्फ रैंक मैथ से ही बनता है। आप लोग चाहो तो दूसरे plugins, free plugins try out कर सकते हो, लेकिन रैंक मैथ थोड़ा फ्रेंडली है, जो कि हम एसईओ भी करने के लिए मदद करता है और ये चीज़ भी अच्छे से करने के लिए मदद करता है। तो यहाँ पे हम ये सारी चीज़ों को फोकस करेंगे और यूनिक डिज़ाइन भी आप लोग बनाओ, क्योंकि यूनिक डिज़ाइन बनेगा तभी वो अच्छा खासा रैंक करेगा। तो ये था सेकेंड पॉइंट। अब सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट हम बात करते हैं वो है, आप लोग समझो मेरे बात को, अभी initial traffic and direct traffic. जैसे कि हम लोग डिस्कवर के लिए क्या करते हैं भाई, डायरेक्ट ट्रैफिक देते हैं, तब हमारा पोस्ट डिस्कवर पे जाता है। वैसे ही दोस्तों सिर्फ डिस्कवर नहीं, हर एक वेबसाइट, जितने ब्लॉग हम बना रहे हैं, micro niche, multi niche, nano niche, जितने भी साइट हम बना रहे हैं, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है इनिशियल ट्रैफिक। और इनिशियल ट्रैफिक का मतलब हम कहाँ से ला सकते हैं। इनिशियल ट्रैफिक मतलब आपने ब्लॉग बना दिया, ब्लॉग बनाने के बाद इस पर कुछ भी ट्रैफिक नहीं है तो ये गूगल पे रैंक करने का चांस बहुत लॉन्ग टाइम हो जाता है, एक साल दो साल के बाद भी रैंक कर सकता है। लेकिन अगर हम लोग इस पर थोड़ा इनिशियल ट्रैफिक देंगे, क्विकली रैंक करेगा। जैसे कि मैंने यहाँ पे कैसे इनिशियल ट्रैफिक दिया, देखो दोस्तों साफ सी बात है, मैंने यहाँ पे कोर्स पे इसको दिखाया तो लोगों ने इसको देखा। जैसे ही लोगों ने इस पे देखा तो लोगों ने क्या किया, इस पे मतलब एंगेज हुए और कमेंट्स वगैरह किया और रेटिंग्स वगैरह दिया, तो ये क्या हुआ, इसका रैंक इंप्रूव हो गया, जो कि इनिशियल ट्रैफिक। वही चीज़ आप लोग कैसे करोगे, अगर आपके पास चैनल्स वगैरह है तो आप वहाँ से भी ट्रैफिक दो। तो यहाँ पे मैं आपको बेसिक कुछ मेथड्स बताता हूँ। सबसे पहले तो भाई हम लोग क्या कर सकते हैं, आ, सोशल मीडिया से ट्रैफिक दे सकते हैं। Such as example Facebook, Twitter, Insta, यहाँ से ट्रैफिक दे सकते हैं। लेकिन यहाँ पे भी ध्यान देने वाली बात है भाई, अगर आप चाहते हो Facebook से ट्रैफिक दो, Facebook ग्रुप से ट्रैफिक दो, तो अगर आप जाके क्रिप्टो करेंसी ग्रुप पे एपीके का साइट दे रहे हो, हो सकता है कुछ लोग आ जाएं, लेकिन जैसे ही आएंगे वो इमीडिएटली वापस चले जाएंगे।
तो क्या फ़ायदा होगा आपको? नहीं होगा ना, क्योंकि गूगल यहाँ पे ऑडियंस रिटेंशन देखेगा कि कोई साइट पे लोग कितने टाइम एंगेज हो रहे हैं, वही चीज़ देखेगा। और आपको वो चीज़ के लिए आपको रिलेवेंट ग्रुप से, रिलेवेंट पेजेस से ट्रैफिक लाना है, ताकि ऑडियंस यहाँ पे एंगेज हो, कुछ ना कुछ एक्शन करे। समझ गए? तो सबसे पहला मेथड है सोशल मीडिया, और उसके बाद और एक स्ट्रॉन्ग मेथड है referral traffic. Referral traffic it means कि आप ला सकते हो, जैसे कि फॉरेन साइट से, मीडियम, कोरा से भी ट्रैफिक ला सकते हो। अब कहोगे भाई कैसे करें, तो इसके लिए मैं आपको दिखाता हूँ। सिंपल ये देखो भाई, ट्रैफिक आके सर्च करोगे तो यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करोगे तो ये देखो वीडियो एक मिलेगा। देखो कोरा से high quality traffic and backlink कैसे लाएं, मतलब तो आप समझो ये वीडियो मैंने जब बताया था प्रैक्टिकल करके दिखाया था कि कैसे मुझे यहाँ पे ट्रैफिक मिल रहा है, वही स्ट्रेटेजी आप लोग इंप्लीमेंट कर सकते हो। लेकिन स्टिल ये एक साल पुराना वीडियो है, अब थोड़ा स्ट्रेटेजी बदल चुका होगा। तो अगर आप चाहते हो कि हम सिर्फ कोरा नहीं भाई, इनिशियल ट्रैफिक अपने ब्लॉग पे कैसे लाए उसके रिगार्डिंग वीडियो बनाए, तो कमेंट करना, मैं जरूर वीडियो लेके आऊँगा, ठीक है। लेकिन इनिशियल ट्रैफिक चाहिए तो आप लोग ये वीडियो भी चेकआउट कर सकते हो, इसका लिंक मैं आई बटन पे ऐड कर दूंगा, डिस्क्रिप्शन पे भी ऐड कर दूंगा, आप लोग चेकआउट कर सकते हो, ठीक है, समझ गए। तो आपको ये सब करना है इनिशियल ट्रैफिक। और जो मैंने तीनों पॉइंट बताया ये एक से बढ़ के एक पॉइंट है जिनको हम फॉलो करना चाहिए। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हमारा है इनिशियल ट्रैफिक, क्योंकि भाई इनिशियल ट्रैफिक दोगे तभी आपका ब्लॉग क्विक रैंक करेगा, अदरवाइज आपको टाइम लगेगा। अभी उसके बाद सबसे बड़ा सवाल होगा कि भाई हमने और एक चीज़ पे यहाँ पे डिस्कस किया था कंटेंट। अभी आप कहोगे भाई हम लोग कंटेंट बनाए तो बनाएं कैसे, और मैंने ये भी कहा था हम लोग एआई से यहाँ पे कंटेंट भी बना सकते हैं, क्योंकि भाई फ्यूचर एआई ही है, चाहे हम लोग कितना भी डिनाई कर दे एआई ही आगे काम करेगा। इसीलिए अच्छा होगा अभी हम उसका टेक्निक सीखें। और मैंने कहा था मैं वीडियो लाऊंगा, जो कि मैं लाने वाला हूँ। मैं थोड़ा बस रिसर्च कर रहा हूँ कि आप यहाँ से हाई क्वालिटी कंटेंट निकाल सकें। थोड़ा एक दो दिन लगेगा या फिर तीन चार दिन लगेगा, वो वीडियो भी आ जाएगा। अगर आप इंटरेस्टेड हो उसके लिए भी कमेंट करो, ठीक है। और उसके बाद ये सब कर लिया हमें, हमने ये सब कर लिया, स्टिल कितना टाइम लगेगा अपना ब्लॉग रैंक होने में, ये सबसे बड़ा सवाल होता है। देखो जो मैंने आपको लाइव प्रूफ दिया भाई, अगर हम लोग इनिशियल ट्रैफिक लाते हैं तो हमारे पास कितने जल्दी हमारा ब्लॉग रैंक हो रहा है, देख सकते हो। ये देखो भाई हमारा ब्लॉग इतने जल्दी रैंक हो गया, जो कि इनिशियल ट्रैफिक जो जो मैंने आपको बताया वही मैंने किया। उसके बाद दो से तीन दिन के अंदर लेकिन ज़रूरी नहीं है कि ये करने के बाद आपको भी दो से तीन दिन के अंदर रिजल्ट मिले। इसका जो एवरेज ड्यूरेशन है वो मिनिमम से मिनिमम कितना होना चाहिए, टू टू सिक्स मंथ्स। ये आप लेके चलो टू टू सिक्स मंथ्स के अंदर एक micro niche blog rank करता है। और अगर आपको दिखा थोड़ा रैंक दो महीने के बाद रैंक थोड़े तो बहुत नहीं आ रहा है, आप थोड़ा बैकलिंक बनाने में फोकस करो, ताकि बैकलिंक बनेगा तभी आप और ज़्यादा बूस्ट मिलेगा। जो मैंने आपको यहाँ पे तीनों पॉइंट बताया उसके साथ आपको ऐड ऑन करना पड़ेगा बैकलिंक क्रिएशन को। और उसके रिगार्डिंग आपको यूट्यूब पे कहीं पे भी प्रॉपर गाइडेंस नहीं मिलेगा, क्योंकि भाई पहले होता था लोग इजीली बैकलिंक दे रहे थे, लेकिन अब हाई क्वालिटी बैकलिंक लेना इसका मतलब है सीधे सीधे हमें बैकलिंक परचेस करना। अगर आप इसके लिए वीडियो चाहते हो डेफिनेटली कमेंट करना, मैं वीडियो लाऊंगा आगे, अभी नहीं आएगा, क्विक नहीं आएगा, लेट होगा वो बैकलिंक के रिगार्डिंग वीडियो, लेकिन ला सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोगों को समझ में आ गया ना, एक एवरेज टाइम एक micro niche blog का रैंक होने में कितना टाइम लग सकता है, टू टू सिक्स मंथ्स, ठीक है। और एक बात यहाँ पे, जैसे कि अगर मान लो ये जो अभी रैंक मिल रहा है ये परमानेंट रैंकिंग नहीं है, हो सकता है मेरा ब्लॉग अभी रैंक कर रहा है, कुछ दिन के बाद ये हट जाए, मतलब एक महीने के बाद, मतलब यहाँ पे गूगल पे दिखेगा ही नहीं। तो यहाँ पे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, भाई हमारा ब्लॉग रैंक कर रहा था अचानक चला गया, तो क्या अब मतलब गूगल ने अफेक्ट किया, स्पैम अपडेट या फिर क्या हुआ, पैनलाइज हो गया क्या? लेकिन नहीं, सबसे पहले गूगल टेस्ट करता है कोई वेबसाइट को, कुछ टाइम के लिए ऑडियंस को दिखाता है, अगर उसका रिस्पॉन्स अच्छा नहीं होता है तो वो फेंक देता है, भाई चला जा अब तो, तेरा रिस्पॉन्स अच्छा नहीं है। तो उस कंडीशन पे आप क्या करो, अपने कंटेंट को ऑप्टिमाइज करो, कंटेंट को अगेन अपडेट करो और देन थोड़ा इनिशियल ट्रैफिक और दो, तब क्या होगा, तब फिर से वो वापस आएगा। और ये स्ट्रेटेजी आपको समझना चाहिए। लोग पैनिक होके पूछते हैं कि भाई हम इसको छोड़ दें, कोई दूसरा वेबसाइट स्टार्ट करें। नहीं भाई, आप सही डायरेक्शन पे काम करो। होपफुली आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है डेफिनेटली वीडियो को लाइक करें, क्योंकि यहाँ से मुझे मोटिवेशन मिलेगा और इस मोटिवेशन से मैं आप लोगों के लिए ऐसी ही हाई क्वालिटी कंटेंट बना के लेके आ सकता हूँ। और दोस्तों अगर आप ये वीडियो किसी के साथ शेयर करना चाहो तो कर सकते हो, क्योंकि भाई जो भी micro niche blog स्टार्ट कर रहे हैं उनको भी मोटिवेशन चाहिए और यहाँ से उनको मोटिवेशन भी मिलेगा। तो ये था रैंकिंग का प्रूफ, मैंने जो आपको अच्छे से समझाया बताया। अगर आप कुछ डाउट है तो डेफिनेटली पूछ सकते हो। अगर और कुछ वीडियो चाहिए कोई टॉपिक पे डेफिनेटली कमेंट करो, वीडियोज आएंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद एंड लेट्स ग्रो टुगेदर।